जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आप सबका मेरे यूट्यूब चैनल में। दोस्तों आज से मैं current affairs के कुछ बहुत ही इंपॉर्टेंट ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस लेकर चलूंगा और यह पूरा का पूरा सीरीज दोस्तों आप लोगों के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाले हैं, क्योंकि आगामी जो भी एग्जाम्स आ रहे हैं दोस्तों उसमें currentaffairs पूछे जाते हैं और यह जो currentaffairs है दोस्तों वो 2021-22 के पूछे जाएंगे, इसलिए ये सारे क्वेश्चंस आप लोगों के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाले हैं। जी हाँ दोस्तों, जैसा कि आपको पता है कि, अ, SSC constable, SSC CPO, Jssc के एग्जाम्स आने वाले हैं और स्टेट लेवल के बहुत सारे एग्जाम्स आने वाले हैं जनवरी फरवरी में दोस्तों, तो उन सभी के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है 2021-22 के currentaffairs. तो यह ऑब्जेक्टिव फॉर्म में होगा और इसका पीडीएफ जो मैं बनाया हूं दोस्तों वो पीडीएफ मैं आप लोगों को सेंड कर दूंगा टेलीग्राम चैनल पे। अगर आप लोगों ने मेरा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन नहीं किया है जल्दी से ज्वाइन कर लें, वहाँ, वहाँ पे मैं फ्री ऑफ कॉस्ट बहुत सारी स्टडी रिलेटेड मटेरियल सेंड करता रहता हूँ। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। पहले क्वेश्चन की अगर बात करें दोस्तों तो आप लोग देख सकते हो यह जो क्वेश्चन है इसमें पूछा जा रहा है कि कौन सा कथन सत्य है, जिसको कौन सा कथन सत्य है। तो आगे हम लोग देखते हैं। तो यहाँ पे देखिए क्वेश्चन है कि भारत के दूसरे चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ यानी सीडीएस के रूप में अनिल चौहान को नियुक्त किया गया है। और दूसरा क्वेश्चन जो है दोस्तों वो है भारत के 16वें अटॉर्नी जनरल के रूप में वेंकट रमनी को नियुक्त किया गया है। तो इन दोनों क्वेश्चंस को आप लोग देख रहे हैं दोस्तों, और अगर आप लोग को इसका आंसर भी पता हो तो जल्दी से कमेंट बॉक्स में आंसर भी कमेंट कर दें। मैं डायरेक्ट आंसर आप लोगों को बताऊंगा दोस्तों। और इसका जो सही आंसर है दोस्तों वो हो जाएगा ऑप्शन सी। जी दोस्तों ऑप्शन सी। सॉरी दोस्तों, यहाँ पे मैं जो टाइपिंग है मिस्टेक से, बी के जगह पे सी कर दिया हूँ और सी के जगह पे बी कर दिया हूँ, किंतु इसका जो सही आंसर दोस्तों वो ऑप्शन सी ही होगा। एक और दो दोनों ही सही है। जिसको आप लोगों को पता होगा कि जो हमारे पूर्व सीडीएस थे जिनका एक हेलीकॉप्टर दुर्घटना में देहांत हो गया, हमारे देश के पहले सीडीएस जनरल बिपिन रावत जी, तो उसके बाद जो दोस्तों अभी कुछ दिन पहले ही नियुक्त किए गए हैं नए सीडीएस अनिल चौहान। और अगर बात करें दोस्तों अटॉर्नी जनरल, तो देश के 16वें अटॉर्नी जनरल जो हैं वो आर वेंकट रमनी को नियुक्त किया गया। तो ये जो आंसर है दोस्तों वो हो जाएगा ऑप्शन, अ, 1 और 2 दोनों ही सही हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, भारत, भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण यानी एएसआई ने विश्व की सबसे बड़ी वराह मूर्ति की खोज किस टाइगर रिजर्व में की है? तो क्वेश्चन नंबर 2 का जो सही आंसर है दोस्तों वो हो जाएगा ऑप्शन ए यानी बांधवगढ़ टाइगर रिजर्व। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 3, हाल ही में किस केंद्रीय मंत्रालय के द्वारा कचरे से खिलौने बनाने की अनूठी प्रति-, प्रतियोगिता की गई दोस्तों, जिसका नाम है स्वच्छ टॉयकेथॉन। अ, तो वो, अ, कौन सा मंत्रालय है दोस्तों, आइए हम लोग देखते हैं। यहाँ पे ऑप्शंस दिए गए हैं, चार ऑप्शंस दिए गए हैं। और अ-, अगर इसके सही आंसर की बात करें दोस्तों क्वेश्चन नंबर 3 की, तो वो हो जाएगा ऑप्शन सी दोस्तों, ऑप्शन सी यानी आवास और शहरी मंत्रालय। जी दोस्तों, आवास और शहरी मंत्रालय के द्वारा एक प्रतियोगिता की गई जिसका नाम है स्वच्छ टॉयकेथॉन। चलिए आगे बढ़ते हैं दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
और नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए यहाँ पे आ चुका है दोस्तों। क्वेश्चन है, हाल ही में किस देश में विश्व के सबसे कम प्रजनन दर यानी जीरो दशमलव आठ एक दर्ज किया गया है? तो इसका जो सही आंसर है क्वेश्चन नंबर फोर का दोस्तों वो जाएगा ऑप्शन ए यानी दक्षिण कोरिया, जिसको दक्षिण कोरिया। चलिए आगे बढ़ते हैं, ये देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फाइव। और क्वेश्चन है दोस्तों, हाल ही में किस अभिनेत्री को वर्ष 2020 के लिए बावनवां दादा साहब फाल्के पुरस्कार प्रदान किया गया? तो इसका जो सही आंसर है क्वेश्चन नंबर फाइव का दोस्तों वो जाएगा ऑप्शन ए यानी आशा पारेख, जिसको बहुत ही लेजेंडरी एक्ट्रेस हैं आशा पारेख जी दोस्तों, उनको कौन सा अवार्ड दिया गया? तो बावनवां दादा साहेब फाल्के पुरस्कार। तो चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन को हम लोग यहाँ पे देखते हैं। तो क्वेश्चन नंबर सिक्स यहाँ पे आ चुका है दोस्तों। चलिए क्वेश्चन देखते हैं पहले हम लोग। और क्वेश्चन है यहाँ पे, हाल ही में किस राज्य सरकार ने स्थानीय भाषा और संस्कृति को संरक्षित करने के उद्देश्य से राज्य में बोली जाने वाली स्थानीय बोलियों सुरजापुरी और बज्जिका, दो भाषा दोस्तों आप लोग यहाँ पे देखिए, सुरजापुरी और बज्जिका को बढ़ावा देने के लिए दो नई अकादमी स्थापित करने की, करने का फैसला किया दोस्तों। तो वो राज्य कौन है दोस्तों, आइए हम लोग यहाँ पे देखते हैं। तो क्वेश्चन नंबर सिक्स का जो सही आंसर दोस्तों वो हो जाएगा ऑप्शन ए, जिसको ऑप्शन ए यानी बिहार, जिसको वो कौन सा राज्य है तो वो है बिहार। चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। तो आइए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं, क्वेश्चन नंबर सेवन। और क्वेश्चन है यहाँ पे, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा सुर साम्राज्ञी भारत रत्न लता मंगेशकर जी की तिरानबेवीं जयंती पर उनके नाम पर विकसित लता चौक का उद्घाटन कहाँ किया गया है दोस्तों, यानी लता चौक का उद्घाटन कहाँ किया गया है? तो चलिए हम लोग इसका आंसर देख लेते हैं दोस्तों। और इसका जो सही आंसर है वो हो जाएगा ऑप्शन सी यानी अयोध्या। दोस्तों अयोध्या में लता मंगेशकर जी जो भारत रत्न से सम्मानित थी, उनकी तिरानवीं जयंती पर उद्घाटन किया गया है लता चौक का, जो कहाँ पे है तो अयोध्या में। चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर एट। और क्वेश्चन नंबर एट है दोस्तों, हाल ही में विश्व बौद्धिक संपदा संगठन यानी डब्ल्यू I P O द्वारा जारी वैश्विक नवाचार सूचकांक जी आई आई 2022 में भारत की रैंकिंग क्या है? आप लोगों को पता होगा दोस्तों, आप लोगों ने अगर एग्जाम दिए हैं या प्रीवियस क्वेश्चन भी देखा दोस्तों तो आप लोगों को पता होगा कि रैंकिंग से एक से दो क्वेश्चन पूछा ही जाता है। तो रैंकिंग आप लोगों के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो चलिए इसका हम लोग आंसर देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर एट का। और इसका जो सही आंसर है दोस्तों वो हो जाएगा ऑप्शन बी यानी चालीसवां। तो चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं, क्वेश्चन नंबर नाइन। और क्वेश्चन है यहाँ पे, किस राज्य का पुल्लमपारा ग्राम पंचायत देश का पूर्ण डिजिटल साक्षरता वाला ग्राम पंचायत बन गया है? तो इसका अगर आप लोगों को आंसर पता हो दोस्तों तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में कमेंट करें और अपने आप को चेक करें कि आपकी तैयारी कैसी चल रही है। और इसका जो सही आंसर है वो मैं आप लोगों को बता देता हूँ। और सही जो आंसर दोस्तों वो हो जाएगा ऑप्शन डी यानी केरला। जी दोस्तों इसका जो सही आंसर है वो हो जाएगा ऑप्शन डी जो केरला है। चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, भारत के किस राज्य ने दुनिया का सबसे बड़ा जंगली सफारी पार्क स्थापित करने की घोषणा की है? जी दोस्तों, तो चलिए इसका आंसर देखते हैं। क्वेश्चन नंबर टेन का वो हो जाएगा ऑप्शन डी, जिसको ऑप्शन डी यानी हरियाणा। जी दोस्तों, हरियाणा हो जाएगा सही आंसर। आइए आगे बढ़ते हैं दोस्तों और नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर इलेवन यहाँ पे आ चुका है और क्वेश्चन है दोस्तों, अंतर्राष्ट्रीय अंतरिक्ष स्टेशन का कार्यभार संभालने वाली पहली यूरोपीय महिला कौन बनी है? जिसको पहली यूरोपीय महिला कौन बनी है जो अंतर्राष्ट्रीय अंतरिक्ष स्टेशन का कार्यभार संभालेंगी? बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है दोस्तों और आगामी एग्जाम्स में पूछे जाने की बहुत ही ज़्यादा चांस है। तो चलिए इसका सही आंसर लोग देख लेते हैं। तो सही आंसर आप लोग देख सकते हो दोस्तों, ऑप्शन सी हो जाएगा, जो है सामंथा क्रिस्टोफरेटी, जिसको सामंथा क्रिस्टोफरेटी। चलिए आगे बढ़ते हैं दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व क्वेश्चन है, हाल ही में भारतीय मूल की ब्रिटेन की गृह मंत्री को पहली बार महारानी एलिजाबेथ द्वितीय द्वारा वुमन ऑफ the year पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। बहुत ही महत्वपूर्ण है दोस्तों और इसका जो सही आंसर है क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व का वो हो जाएगा ऑप्शन ए यानी सुएला ब्रेवरमैन, जिसको सुएला ब्रेवरमैन हो जाएगा ऑप्शन ए। तो चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं। ये क्वेश्चन बहुत ही महत्वपूर्ण है दोस्तों। क्वेश्चन नंबर थर्टीन है, भारत में सोलर फार्म स्थापित करने वाली पहली ई कॉमर्स कंपनी कौन बन गई है दोस्तों? जी दोस्तों, यानी सोलर फार्म स्थापित करने वाली पहली ई कॉमर्स कंपनी कौन है? और इसका जो सही आंसर है दोस्तों वो हो जाएगा ऑप्शन डी, जिसको ऑप्शन डी यानी अमेजन, अमेजन हो जाएगा सही आंसर। चलिए आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर फोर्टीन देखते हैं दोस्तों। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है, किस राज्य की विधानसभा ने अंतर्राष्ट्रीय बौद्ध विश्वविद्यालय की स्थापना के लिए एक विधेयक पारित किया है? तो इसका सही आंसर है क्वेश्चन नंबर फोर्टीन का हो जाएगा ऑप्शन सी, जिसको त्रिपुरा हो जाएगा सही आंसर। चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन क्वेश्चन है दोस्तों, महिलाओं की सुरक्षा और सशक्तिकरण के लिए हमारा बेटी हमारा मान अभियान किस राज्य के द्वारा शुरू किया गया? बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है दोस्तों। तो यहाँ पर हम लोग जो सही आंसर वो देख लेते हैं और सही जो आंसर दोस्तों वो हो जाएगा ऑप्शन सी यानी छत्तीसगढ़। आप लोग एक बार और देख लें दोस्तों, हमारी बेटी हमारा मान जो अभियान चालू किया गया है महिलाओं की सुरक्षा और सशक्तिकरण के लिए, तो किस राज्य ने यह अभियान चलाया दोस्तों? तो वो है छत्तीसगढ़। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन और प्रश्न है यहाँ पे, निम्नलिखित में से किस राज्य में रानीपुर टाइगर रिजर्व स्थापित किया जा रहा है दोस्तों? जी दोस्तों, यानी रानीपुर टाइगर रिजर्व कहाँ पे स्थापित किया जा रहा है, किस राज्य में स्थापित किया जा रहा है, ये भी प्रश्न बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो इसका जो सही आंसर है दोस्तों वो हो जाएगा ऑप्शन सी यानी उत्तर प्रदेश में रानी टाइगर रिजर्व स्थापित किया जा रहा है। चलिए आगे बढ़ते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर सेवनटीन देखते हैं।
क्वेश्चन नंबर सेवनटीन है, 28 सितंबर को केंद्रीय मंत्रिमंडल ने भारत और किस देश की साझी सीमा से होकर गुजरने वाली कुशियारा नदी से प्रत्येक पक्ष द्वारा एक सौ तिरपन क्यूसेक तक पानी निकालने से संबंधित समझौता ज्ञापन को मंजूरी दे दी है दोस्तों? तो इसका जो सही आंसर है क्वेश्चन नंबर सेवनटीन का वो हो जाएगा ऑप्शन ए, जिसको ऑप्शन ए यानी बांग्लादेश। चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों क्वेश्चन नंबर 18 और क्वेश्चन है सितंबर 2022 में जारी टाइम मैगजीन की विश्व के उभरते सितारों की सूची में टाइम 100 नेक्स्ट में शामिल एकमात्र भारतीय कौन है दोस्तों? और इसका जो सही आंसर है दोस्तों क्वेश्चन नंबर 18 का वो हो जाएगा ऑप्शन ए, जिसको ऑप्शन ए यानी आकाश अंबानी। चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट देखते हैं दोस्तों क्वेश्चन नंबर 19 और क्वेश्चन है हाल ही में दिलीप ट्रॉफी 2022 का खिताब किसने जीता है? ये भी बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है दोस्तों और इसका सही आंसर है क्वेश्चन नंबर 19 का वो हो जाएगा ऑप्शन ए यानी पश्चिमी क्षेत्र, जिससे यानी पश्चिमी क्षेत्र ने दिलीप ट्रॉफी 2022 का खिताब जीता है। चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन नंबर 20 और क्वेश्चन है यहाँ पे, हाल ही में निम्नलिखित में से किस राज्य सरकार ने खिलाड़ियों व एथलीटों को सरकारी नौकरी में 2% आरक्षण देने की घोषणा की है? तो चलिए देख लेते हैं कौन सा वो राज्य है दोस्तों। और क्वेश्चन नंबर 20 का जो सही आंसर है वो हो जाएगा ऑप्शन सी, जिसको ऑप्शन सी यानी राजस्थान। यहाँ भी थोड़ा सा टाइपिंग मिस्टेक हो गया दोस्तों, डी यहाँ पे देख सकते हैं ऊपर में डी हो गया है नीचे सी, तो आप लोग को जो आंसर है वो सी करना है, राजस्थान ही है दोस्तों जिसने 2% आरक्षण दिया है एथलीटों खिलाड़ियों को। चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों क्वेश्चन नंबर 21 और क्वेश्चन है यहाँ पे आप लोग देख सकते हो पंचानवेवें अकादमी पुरस्कार 2023 के लिए भारत की आधिकारिक प्रविष्टि के रूप में चुने गए फिल्म के संबंध में कौन सा कथन सत्य है? तो यहाँ पे आप लोग ऑप्शंस देख सकते हो दोस्तों, मैं आप लोगों की इसका आंसर बता दूंगा, पहले आप लोग ऑप्शंस देख लें। और ऑप्शन ए है दोस्तों गुजराती फिल्म छेल्लो शो को भारत की ओर से आधिकारिक पंचानवे अकादमी पुरस्कार के लिए भेजा गया है। चलिए ऑप्शन बी देखते हैं। ऑप्शन बी है दोस्तों इस फिल्म का अंग्रेजी शीर्षक लास्ट फिल्म शो है। या ऑप्शन सी हम लोग देखते हैं दोस्तों, ऑप्शन सी है इस फिल्म के निर्देशक पान नलिन है। उसके बाद अगर देखें दोस्तों ऑप्शन डी में तो उपयुक्त सभी, तो इसका जो सही आंसर है दोस्तों ये हो जाएगा ऑप्शन डी यानी उपयुक्त सभी, जिससे यानी जितने भी ऑप्शन दिए गए ऑप्शन ए बी सी ये सारी ही जो है दोस्तों वो सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है दोस्तों क्वेश्चन नंबर 22 हम लोग देखेंगे और क्वेश्चन है निम्नलिखित में से कौन सुमेलित है, जिससे यानी कौन यहाँ पे मैच कर रहा है जो भी यहाँ पे ऑप्शन दिए गए हैं उससे। तो चलिए हम लोग देखते हैं क्या क्या यहाँ पे दिया गया दोस्तों। ऑप्शन ए में दिया गया है स्पर्श पहल जो रक्षा मंत्रालय के अंदर आता है क्या, ऐसे यहाँ पे पूछा जा रहा है। उसके बाद अगर बी की बात करें तो बी जो है दोस्तों उसमें है स्किल यानी skill certification assessment for leather employee.
यह क्या कौशल विकास मंत्रालय के अंदर आता है? यह एक प्रकार का ऐप है दोस्तों जो कौशल विकास मंत्रालय के अंदर आता है क्या, ऐसा यहाँ पे पूछा जा रहा है। नेक्स्ट है ऑप्शन सी हम लोग देखते हैं दोस्तों। ऑप्शन सी में है जलदूत ऐप, क्या यह ग्रामीण विकास मंत्रालय के अंदर आता है क्या? तो यहाँ जो सही आंसर है दोस्तों वो हो जाएगा ऑप्शन डी, यानी उपयुक्त सभी, जिससे यानी सभी जो है वो मैच कर रहे हैं, सभी सुमेलित हैं। यानी स्पर्श पहल जो है दोस्तों वो रक्षा मंत्रालय के अंदर ही आता है। उसके बाद अगर बात करें स्केल की, तो स्केल जो है दोस्तों जो एक प्रकार का ऐप है वो कौशल विकास मंत्रालय के अंदर आता है और जलदूत ऐप जो है दोस्तों वो ग्रामीण विकास मंत्रालय के अंदर आता है। चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री देखेंगे हम लोग। और क्वेश्चन है यहाँ पे, केंद्रीय जांच ब्यूरो द्वारा बाल यौन शोषण सामग्री को ऑनलाइन प्रसारित करने और साझा करने के खिलाफ एक अखिल भारतीय अभियान चलाया गया है। कौन सा है वो अभियान दोस्तों, आइए हम लोग देखते हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री और इसका जो सही आंसर है दोस्तों वो हो जाएगा ऑप्शन बी, जिसको ऑप्शन बी यानी ऑपरेशन मेघ चक्र, जिसको ऑपरेशन, ऑपरेशन मेघ चक्र जो है वो केंद्रीय जांच ब्यूरो द्वारा बाल यौन शोषण सामग्री की जो ऑनलाइन प्रसारित किया जाता है या किन्हीं दूसरों से साझा किया जाता है तो उसके खिलाफ एक अभियान चलाया जा रहा है। चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर देखेंगे हम लोग। और क्वेश्चन है, छत्तीसवें राष्ट्रीय खेलों के संबंध में कौन सा कथन सत्य है? ये भी बहुत ही इंपॉर्टेंट है दोस्तों। छत्तीसवें राष्ट्रीय खेल जो हुए उससे संबंधित कौन सा कथन सत्य है? तो ऑप्शन आप लोग देख लें, मैं डायरेक्ट इसका आंसर बताऊंगा। और इसका जो सही आंसर है दोस्तों वो हो जाएगा ऑप्शन डी, जो सो ऑप्शन डी यानी जो जो भी ऑप्शन दिए गए हैं, जैसे छत्तीसवें राष्ट्रीय खेलों के लिए आधिकारिक शुभंकर का जो नाम है दोस्तों वो सावज था, तो ये भी सही है। उसके बाद आगे अगर बढ़ें तो यहाँ पे हम लोग देख सकते हैं गोवा राष्ट्रीय खेलों के सत्ताईसवें संस्करण की मेजबानी करेगा, यानी जो राष्ट्रीय खेल सत्ताईसवां संस्करण है दोस्तों वो यहाँ पे बताया जा रहा है, तो ये भी सही है। उसके बाद अगर ऑप्शन ए की बात करें तो इसमें देखिए बताया जा रहा है कि गुजरात ने 2022 में पहली बार राष्ट्रीय खेलों की मेजबानी की है, तो ये भी जो ऑप्शन है वो कहीं ना कहीं सही है। चलिए आगे बढ़ते हैं दोस्तों। तो क्वेश्चन नंबर 25 हम लोग देखते हैं दोस्तों, और क्वेश्चन है 19 से 22 सितंबर 2022 तक तीसरा वैश्विक फिनटेक शिखर सम्मेलन किस शहर में आयोजित किया गया? बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है दोस्तों। तो इसका सही आंसर है क्वेश्चन नंबर 25 का वो हो जाएगा ऑप्शन ए, जिसको ऑप्शन ए यानी मुंबई में फिनटेक शिखर सम्मेलन 2022 संपन्न हुआ है। चलिए आगे बढ़ते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर 26 देख लेंगे हम लोग। और प्रश्न है दोस्तों, मुनोत इंडस्ट्रीज लिमिटेड यानी एम आई एल द्वारा भारत का पहला लिथियम सेल विनिर्माण संयंत्र किस शहर में शुरू किया गया? तो इसका जो सही आंसर है क्वेश्चन नंबर 26 का दोस्तों वो हो जाएगा ऑप्शन ए, जिसको यानी ऑप्शन ए तिरुपति यानी आंध्र प्रदेश में। चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं।
क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन है, इसरो ने आधिकारिक तौर पर भारत की पहली उच्च थ्रूपुट उपग्रह, जी दोस्तों उच्च थ्रूपुट उपग्रह यानी H T S broadband internet सेवा शुरू करने के लिए किस कंपनी के साथ सहयोग किया है? तो इसका जो सही आंसर है दोस्तों वो हो जाएगा ऑप्शन डी, जो है ह्यूजेस कम्युनिकेशंस इंडिया लिमिटेड। चलिए आगे बढ़ते हैं दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन को हम लोग यहाँ पे देखते हैं, question number twenty eight. Question number twenty eight है दोस्तों, सर्बिया की राजधानी बेलग्रेड में आयोजित विश्व कुश्ती चैंपियन 2022 में कांस्य पदक जीतकर विश्व कुश्ती चैंपियनशिप में चार पदक, एक रजत, तीन कांस्य जीतने वाले पहले भारतीय पहलवान कौन बन गए हैं दोस्तों? बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दोस्तों, मैं इस क्वेश्चन को भी भी आई क्वेश्चन बोल सकता हूं दोस्तों, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो जाएगा। तो इसका जो सही आंसर है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट का वो हो जाएगा ऑप्शन बी, जिसको ऑप्शन बी यानी बजरंग पुनिया जी वो प्लेयर हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन। Question है, उज्बेकिस्तान के समरकंद में आयोजित एससीओ शिखर सम्मेलन 2022 के दौरान किस भारतीय शहर को शंघाई सहयोग संगठन यानी एससीओ की पहली पर्यटन और सांस्कृतिक राजधानी घोषित किया गया? दोस्तों ये भी क्वेश्चन वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है दोस्तों, आप लोग प्लीज़ इन सभी क्वेश्चन को याद कर लें, पढ़ लें, वीडियो देख लें दोस्तों, रिपीट वीडियो देख लें, दो बार तीन बार जितनी बार देखना पड़े आप लोग देखें दोस्तों, और इस पूरे सीरीज को आप लोग देखें और शेयर भी करें दोस्तों, ताकि सभी स्टूडेंट को इसका फ़ायदा हो पाए। चलिए आगे बढ़ते हैं, इसका आंसर हम लोग देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन का, और इसका जो सही आंसर है दोस्तों वो हो जाएगा ऑप्शन ए। जी दोस्तों ऑप्शन ए यानी वाराणसी को एससीओ की पहली पर्यटन और सांस्कृतिक राजधानी घोषित की गई है। चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्टी, और क्वेश्चन है निम्नलिखित में से किस देश की कंपनी जिन फर्म ने दुनिया में पहली बार एक जंगली आर्कटिक भेड़िया का सफलतापूर्वक क्लोन बनाया है और कंपनी ने इस क्लोन को माया नाम दिया है? तो यहाँ पे जो नाम है दोस्तों माया, वो भी याद रखना है, और किस देश की कंपनी है और कंपनी का नाम क्या है, हर चीज़ आप लोगों को याद रखना पड़ेगा दोस्तों। तो चलिए इसका हम लोग आंसर देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टी का, और इसका जो सही आंसर है दोस्तों वो हो जाएगा ऑप्शन सी यानी चाइना। जी दोस्तों ऐसा नहीं कि आप लोगों को भेड़िया का नाम माया समझ के इंडिया क्लिक कर देना है, इंडिया टिक कर देना है दोस्तों, ऐसा नहीं है, चाइना है वो। तो चलिए आगे बढ़ते हैं दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टी वन, और क्वेश्चन है हाल ही में महारत्न का दर्जा हासिल करने वाली बारहवीं कंपनी कौन बन गई है दोस्तों भारत में? दोस्तों अगर बात करें इस कंपनी की तो यह जो कंपनी है दोस्तों वो पहले नवरत्न कंपनियों में शामिल थी, लेकिन लेकिन अब इसे महारत्न कंपनी का दर्जा मिल चुका है और यह देश की बारहवीं महारत्न कंपनी बन चुकी है। तो अगर आंसर की बात करें दोस्तों तो इसका जो सही आंसर वो हो जाएगा ऑप्शन ए यानी रैक लिमिटेड। दोस्तों रैक लिमिटेड जो है वो देश की बारहवीं महारत्न कंपनी बन चुकी है। दोस्तों अगर रैक की फुल फॉर्म की बात करें तो इसका जो फुल फॉर्म है वो हो जाएगा दोस्तों रूरल इलेक्ट्रिफिकेशन कॉरपोरेशन लिमिटेड, जिसको रूरल इलेक्ट्रिफिकेशन कॉरपोरेशन लिमिटेड जो है इसका फुल फॉर्म हो जाएगा। चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखते हैं। तो क्वेश्चन नंबर थर्टी टू यहाँ पे आ चुका है दोस्तों। क्वेश्चन की बात करें तो क्वेश्चन है, हाल ही में हर घर जल प्रमाणित करने के साथ ही खुले में शौच मुक्त होने के कारण केंद्रीय जल शक्ति मंत्री गजेंद्र सिंह शेखावत ने निम्नलिखित में से किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश को भारत का पहला स्वच्छ सुजल प्रदेश घोषित किया है? जिसको यानी देश का पहला स्वच्छ सुजल प्रदेश कौन सा है? तो चलिए हम लोग इसका आंसर देखते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टी टू का दोस्तों, और इसका जो सही आंसर है वो हो जाएगा ऑप्शन बी, दोस्तों ऑप्शन बी जो है वो सही हो जाएगा, यानी अंडमान और निकोबार द्वीप समूह। जी दोस्तों यह जो है वो सही आंसर हो जाएगा, यानी यह एक केंद्र शासित प्रदेश है। चलिए आगे बढ़ते हैं दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री। और यह क्वेश्चन है दोस्तों, भारत का पहला थ्री डी प्रिंटेड डाकघर किस शहर में स्थापित किया गया? जो सो यह भी प्रश्न बहुत ही महत्वपूर्ण है, आप लोग इसे जरूर याद कर लें। और इसका जो सही आंसर है क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री का दोस्तों वो हो जाएगा ऑप्शन बी, जो सो ऑप्शन बी यानी बेंगलुरु। जो सो देश का पहला थ्री डी प्रिंटेड डाकघर जो है वो बेंगलुरु में स्थापित किया गया है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर, और क्वेश्चन है किस राज्य की विधानसभा ने भारत के पहले वानिकी विश्वविद्यालय की स्थापना के लिए वानिकी विश्वविद्यालय अधिनियम 2022 को मंजूरी दे दी है? तो बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न दोस्तों, और इसका सही आंसर है क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर का वो हो जाएगा ऑप्शन ए यानी तेलंगाना। चलिए आगे बढ़ते दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव हम लोग देख लेंगे। यहाँ पे क्वेश्चन है अंतर्राष्ट्रीय जल संघ यानी I W A विश्व जल कांग्रेस और प्रदर्शनी 2022 का आयोजन किस शहर में किया गया, जिसमें भारत में शहरी अपशिष्ट जल परिदृश्य पर एक श्वेत पत्र लॉन्च किया गया। बहुत ही इंपॉर्टेंट दोस्तों, और इसका सही आंसर है क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव का वो हो जाएगा ऑप्शन ए यानी कोपेनहेग डेनमार्क में। चलिए आगे बढ़ते दोस्तों और नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स, और क्वेश्चन है सितंबर 2022 किस भारतीय राजनेता को फ्रांस के सर्वोच्च नागरिक सम्मान पुरस्कार जो है दोस्तों सेवेलियर डे ला लेजियन डी के ऑनर से सम्मानित किया गया है। अगर बात करें दोस्तों तो आप देख सकते हैं यहाँ पे इसका Knight of the Legion of Honour से सम्मानित किया गया है, और वे कौन है दोस्तों? तो इसका सही आंसर है क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स का वो हो जाएगा ऑप्शन ए यानी स्वाति पीरामल। जिसको स्वाति पीरामल को क्या दिया गया है? तो फ्रांस का सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार जो है दोस्तों सेवेलियर डे ला लीजन डी। चलिए आगे बढ़ते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन हम लोग देख लेते हैं। और क्वेश्चन है पर्यटन विकास और उन्नति पर सभी राज्यों तथा केंद्र शासित प्रदेशों के विविध नजरियों और परिप्रेक्ष्यों को जानने के उद्देश्य से किस शहर में राज्यों के पर्यटन मंत्रियों के तीन दिवसीय राष्ट्रीय सम्मेलन का आयोजन किया गया जिसकी अध्यक्षता किशन रेड्डी ने की। जिसको यानी किसने अध्यक्षता की वो भी याद रखना है दोस्तों, कहाँ पे किया गया वो भी देखना है और किस रीजन से किया गया वो सब भी देखना है और प्लेस को तो देखना है दोस्तों कि कहाँ पे यह आयोजन किया गया। तो चलिए हम लोग इसका आंसर देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन का, और इसका सही आंसर दोस्तों वो हो जाएगा ऑप्शन बी यानी धर्मशाला। जिसको आप लोग को पता हो धर्मशाला कहाँ पे है, पता है तो जल्दी से कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दें। चलिए आगे बढ़ते हैं दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं question number thirty eight. Question number thirty eight है दोस्तों, भूस्खलन एवं हिमस्खलन का पता लगाने के लिए भारतीय सेना और रक्षा भू सूचना विज्ञान और अनुसंधान प्रतिष्ठान ने संयुक्त रूप से हाल ही में भारत का पहला हिमस्खलन निगरानी रडार किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश में स्थापित किया गया है? कहाँ पे स्थापित किया गया है दोस्तों? तो इसका सही आंसर क्वेश्चन नंबर थर्टी एट का वो हो जाएगा ऑप्शन डी यानी सिक्किम। दोस्तों सिक्किम में जो है वो स्थापित किया गया है। तो यहाँ पे टोटल मैंने 38 क्वेश्चंस कवर किए दोस्तों, और ये सारे क्वेश्चन जो है बहुत ही महत्वपूर्ण है आपके आगामी एग्जाम्स के लिए, इसलिए आप इन सभी क्वेश्चन को एक बार पढ़ लें और वीडियो को दो से तीन बार जरूर देख लें ताकि आपको अच्छे से याद हो जाए। ऐसे नहीं आपको ऑप्शन का वेट करना पड़े दोस्तों, जैसे आप लोग क्वेश्चन देखो जो आंसर है आपका वो एकदम सूट होना चाहिए। ओके दोस्तों, अभी के लिए बस इतना ही। आगे के लिए हमारे साथ जुड़े, चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करके शेयर कर दें। Thank you दोस्तों, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।